मंथ आपका कंप्लीट हो चुका है, बिल्कुल उसके बारे में हमें बात करनी है यहाँ पर टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस के बारे में। जल्दी से लाइव आ जाएँ सभी। Good evening, good evening, good evening, a very good evening Sakshi, Mukesh, Kajal, Harjeet, Ranjeet, everyone, a very very good evening to all. तो आप सभी की बिल्कुल करंट अफेयर की क्लास जो एवरी डे सुबह सात बजे हम डिस्कस करते हैं, लेकिन आज किसी कारण से आप जानते हैं कि आज शाम छह बजे मैं लेकर आया हूं आपके साथ top hundred MCQ of June 2021। तो कंप्लीट मंथ की एक प्रैक्टिस सेशन आपके पास रहेगा ताकि आप सारी चीजों को रिवाइज करें, दोबारा से याद कर लें, जो कुछ आप भूल गए वो सारा याद दिलाने की कोशिश इस एक क्लास में की जाएगी। मेरी वॉइस आप लोगों को क्लियर आ रही है, एक बार जल्दी से कमेंट कर देंगे और उसके बाद फिर हम आगे की शुरुआत करेंगे। बिल्कुल तो आईसीएस की टीम के साथ हमारी शुरुआत आज एक जुलाई बिल्कुल आठ बजे क्लास हमारी लाइव हो जाएगी और परिमल सर और उसके बाद बबीता मैम दोनों क्लासेस लेंगे आपकी। तो चलिए, इसके अलावा आप जानते हैं हमारे न्यू बैचेस में हमारे डीके चौधरी सर पॉलिटी लेकर आ रहे हैं। तो पहले क्वेश्चन का आप आंसर कीजिएगा। आप जानते हैं मॉर्निंग की क्लास में कुछ क्वेश्चन हम कर चुके थे, लेकिन फिर भी ये क्लास आपको पूरी मिलेगी और आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर करेंगे मेरे साथ। किसे अमेरिका ने पहली महिला सेना सचिव के रूप में नियुक्त किया है? इस महीने की जो पहली इंपॉर्टेंट न्यूज में लेकर आया हूं आपके पास, आपको बस याद करके दोबारा से बताना है। हम detail current affairs every day discuss करते हैं सुबह सात बजे, लेकिन फिर भी रिवीजन मस्ट है आपके लिए। तो अमेरिका में पहली महिला सेना सचिव आपको याद रखना है कौन है, क्रिस्टीन वॉर्मुथ। इनको अपॉइंट किया गया। अमेरिका का इतिहास आप जानते हैं और अमेरिका के इतिहास में आज तक कोई महिला राष्ट्रपति नहीं बनी और सेना सचिव भी पहली बार एक महिला बनी इतने बड़े देश के अंदर। आपको बिल्कुल याद रखना होगा। तो क्रिस्टीन वॉर्मुथ का नाम इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन याद रखिएगा, किस भारतीय शांति सैनिक को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित पदक से सम्मानित किया गया है? आप जानते हैं दुनिया की सबसे बड़ी organisation United Nation Organisations 193 countries की है। इसके द्वारा दी गई कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी अवार्ड, कोई भी सूचना बहुत इंपॉर्टेंट रहती है हमेशा एग्जाम के अंदर। और इसी का क्वेश्चन ये है, तो यहाँ पर तीन भारतीयों के सैनिक जो अलग-अलग जगहों पर रिक्रूट हैं अपने आप में, युवराज सिंह इवान पिकार्डो और मूलचंद यादव, ये तीनों भारतीय आपको याद रखने हैं, भारतीय मूल के हैं, इन्हें याद रखना। और इन तीनों को दिया गया यूएनओ का प्रतिष्ठित पदक, पदक यानी इसे सम्मानित किया गया। तो बिल्कुल याद रहेगा आपको ये क्वेश्चन। तो पांच बजे वाली क्लास आपकी नहीं चली, लेकिन ये क्लास आपकी चलेगी और आप इसे बिल्कुल याद रखेंगे एक एक जानकारी को, इंफॉर्मेशन। किस सशस्त्र बल के महानिदेशक कुलदीप सिंह को राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का अतिरिक्त प्रभार दिया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये एनआईए के और साथ साथ आपको याद करके बताना है ये सीआरपीएफ के भी हेड रहे। तो महानिदेशक कुलदीप सिंह सीआरपीएफ और एनआईए दोनों के हो गए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक लैंग्वेज ऑफ ट्रूथ, ये किताब है आपको याद करनी है क्योंकि आप जानते हैं कि आपका एसएससी या बैंकिंग या Railway या पुलिस या फिर यूपी का पैट हो या यूपीएसआई या यूपी कांस्टेबल, सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सी बुक का राइटर कौन है। लैंग्वेजेस ऑफ ट्रूथ ये किताब लाई गई, इसी मंथ रिलीज की गई, आपको याद रखनी है, सलमान रुश्दी। अगर आपने सौ क्वेश्चन का आंसर कर लिए तो ये मंथ की इंफॉर्मेशन पूरी आनी आपके पास। एक और किताब आपको याद करनी है, किस खिलाड़ी ने स्टार गेजिंग नाम की किताब लिखी, क्योंकि उसके आगे जो सब टाइटल है उसकी फिलहाल आपको जरूरत नहीं है। तो स्टार गेजिंग नाम की किताब जो भारतीय टीम के कोच, हेड कोच, यानी अब आप जानते हैं कि यहां पर as a batting coach Rahul Dravid को लाया जा रहा है टीम के अंदर, भारतीय टीम में, लेकिन ये किताब जो मेन कोच है इंडियन टीम के रवि शास्त्री के द्वारा लिखी गई, स्टार गेजिंग। हाल ही में दो हज़ार इक्कीस में यानी असम राइफल्स, आप जानते हैं हमारी एक टुकड़ी है ये, और इस तरह की अलग-अलग टुकड़ियां हैं जो हमारे देश की सेना का हिस्सा है, हमारे जो पैरामिलिट्री फोर्सेस इसके अलावा जो आती है वो सारी जानकारियां आपको दी जाती हैं लगातार। असम राइफल्स के इक्कीसवें महानिदेशक के रूप में, डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे चुना गया, ये एक रिवीजन क्लास चल रही है आपकी, बिल्कुल इसे एक बार शेयर जरूर कर दें सभी के साथ। तो राइट आंसर आपको याद करके बताना होगा। तो यहां आता है प्रदीप नायर का नाम या Pradeep Chandran Nair, that is the Assam Rifles के डायरेक्टर जनरल होंगे। चलिए याद हो गया आपको। हाल ही में भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि सीआईआई का अध्यक्ष किसे चुना गया? आप जानते हैं ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। फिक्की के चेयरमैन, सीआईआई के चेयरमैन, नैसकॉम और एसोचैम के चेयरमैन, और आपको मैं लगातार ये सारी जानकारी देता हूं। तो भारतीय उद्योग परिसंघ के जो अध्यक्ष हैं वो टीवी नारेंद्रन को अपॉइंट किया गया यहां पर, किसकी जगह पर? उदय कोटक की जगह पर। बिल्कुल क्वेश्चन याद आ गया होगा, कम से कम अगले एक से दो महीने अब आपको याद रहेगा इस तरह का रिवीजन करने के बाद। टीवी नारेंद्रन।
निम्नलिखित में किसे केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी, जितने भी डायरेक्ट टैक्सेस हमारे देश में हैं उनको इंपोज किया जाता है देश में, उनका कलेक्शन किया जाता है सीबीडीटी के द्वारा। बस आपको ये आंसर राइट करना होगा यहाँ कि सीबीडीटी के अध्यक्ष का प्रभार किसे संभालने को दिया है, क्योंकि पहले जो थे यहाँ पर वो प्रमोद यानी पीसी मोदी के नाम से थे, लेकिन इनका कार्यकाल समाप्त होने के बाद अब आपको क्या राइट आंसर याद रखना है, जगन्नाथ महापात्रा ये नेक्स्ट यहाँ पर अध्यक्ष बने हैं सीबीडीटी के। और इसी तरह सीबीआईसी होता है, आप जानते हैं, उसके आपको आंसर याद रखना होगा कि वहां पर अजीत कुमार नाम के अध्यक्ष एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। चलिए बिल्कुल आगे देखिएगा ध्यान से। Centre for world university ranking जो यहां पर लाया गया है और उसके अंदर पहले स्थान पर कौन सा संस्थान रहा भारत के 2020 21-22 सेशन के लिए, तो centre for world university ranking, और इसमें हमारा गुजरात से आने वाला आईआईएम अहमदाबाद, ये भारत की तरफ से टॉप पोजीशन पर रहा आईआईएम अहमदाबाद। तो बिल्कुल आप इसे शेयर जरूर करें और एक बार पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि एवरी डे सुबह सात बजे हम करंट डिस्कस करते थे और होपफुली आगे भी वैसे ही डिस्कस करेंगे। कल सुबह सात बजे होगी क्लास। हाल ही में किसे डिजिटल मीडिया सामग्री नियामक परिषद, आप जानते हैं सोशल मीडिया को भी अब यहां पर एक अथॉरिटी के अंडर में लाया गया, एक रेगुलेटरी कमेटी के अंदर में लाया गया, क्योंकि अभी तक सोशल मीडिया आप जानते हैं बिल्कुल, या इस तरह से जो हमारे पास अदर मोड है यहाँ पर, अगर हम उनकी बात करें तो वहां पर ऐसी कोई सेंसर नहीं और बहुत सारी चीजों को यहाँ प्रमोट किया जाता है जो अब रोका जाएगा यहाँ पर इस नियामक अथॉरिटी के द्वारा। और राइट आंसर आपको याद रखना है विक्रमजीत सेन। कौन होंगे यहाँ पर राइट आंसर? विक्रमजीत सेन होंगे बेसिकली इसके नेक्स्ट अध्यक्ष। भारत का पहला स्वदेशी तापमान डेटा लॉगर एमबी टैग किस आईआईटी के द्वारा विकसित किया गया है? आप जानते हैं किसी भी आईआईटी के द्वारा अगर कुछ विकसित किया जाता है, आपको बिल्कुल आपको याद करना है, तो आईआईटी के द्वारा किया गया कोई काम बहुत फेमस है, तो ये एमबी टैग आपसे पूछेगा। बिल्कुल ऐसा ही सवाल आपको आपके एसएससी में नजर आएगा, बैंकिंग में और बाकी के एग्जाम में नजर आएगा। आईआईटी रोपड़ है यहां पर इंपॉर्टेंट, जो पंजाब में आता है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में अगर हम देखें ध्यान से, टॉप मोस्ट क्वेश्चन अगर निकाले जाएं इस मंथ के, तो उसमें एक क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? एक सीआईआई वाले जो टीवी नारेंद्रन थे, बहुत फेमस इंपॉर्टेंट नाम। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के लिए, मानव अधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है अरुण कुमार मिश्रा को। क्या है इनका नाम? अरुण कुमार मिश्रा, बिल्कुल याद रहेगा आपको, ह्यूमन राइट कमीशन के।
निम्नलिखित में किसे नौसेना स्टाफ का उप प्रमुख, आप जानते हैं कि हमारी जो नौसेना यानी कि जो इंडियन नेवी है एक्चुअल में, उसके जो प्रमुख है उनका नाम है करमबीर सिंह। लेकिन यहाँ करमबीर सिंह की बात नहीं हो रही आपसे, बात हो रही है उप प्रमुख की यानी कि डिप्टी की या वाइस के बारे में। और आपको याद रखना है कि ये नेक्स्ट जो बने हैं, क्योंकि आप जब डेली करंट अफेयर पढ़ते हो एक घंटे के 20 क्वेश्चन विद डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं आपको कराता हूं, लेकिन अभी आपको सिर्फ मैं क्या करा रहा हूं, एक क्विक रिवीजन। रवनीत सिंह का नाम आपको याद करना है उप प्रमुख के रूप में। इसाक हर्जोग किस देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति बने हैं? इसाक हर्जोग किस देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति बने हैं? क्योंकि ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट रहते हैं और दुनिया का ऐसा देश जो सबसे ज्यादा न्यूज में रहता है हमेशा, और अभी हमास को लेकर, अभी फिलिस्तीन को लेकर, एयर डॉम नाम की टेक, टेक्निक को लेकर बड़ा न्यूज में रहने वाला दुनिया का देश इजराइल, और कहा जाता है ये इजराइल ही है और यहाँ का फिलिस्तीन है और यरूशलेम, ये दुनिया में एक विवाद का बड़ा कारण है, ठीक है, याद रखना। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ, अगर मैं अगर पूछूं इस मंथ के Top 100 क्वेश्चन निकालने हो मुझे, तो इस क्वेश्चन को मैं पुट करूंगा Top 100 के अंदर, तो आपको याद रखना Top 10 के अंदर मैं पुट करूंगा इसे। तो कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष किसे बनाया है? डब्ल्यू एच ओ की बात हो रही है, तो यहाँ डब्ल्यू एच ओ के बारे में हम बात कर रहे हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के। तो लास्ट ईयर डॉक्टर हर्षवर्धन थे, लेकिन इस बार है केन्या के पैट्रिक एमूथ। अगर मैं स्टार बना रहा हूं आप समझ जाओ कि ये क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी इस आउट ऑफ 100 में भी सबसे ज्यादा होगी, ठीक है, ये याद रखिएगा। व्हाट्सएप ने भारत में किसे शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है? व्हाट्सएप के सीईओ का नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट, और व्हाट्सएप के शिकायत अधिकारी किसे बनाए गए, ग्रीवेंस ऑफिसर किसे बनाया है? व्हाट्सएप, व्हाट्सएप फेसबुक का है आप जानते हैं, और यहां पर एक नाम आता है परेश बी लाल। तो परेश लाल जो है यहां मेनली उनका नाम आपको अच्छे से याद करना है। चलिए आगे देखिएगा ध्यान से। निम्नलिखित में माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी, और आपको मैं बिल्कुल पढ़ा चुका हूं क्लास में कि इसकी हाइट कितनी है माउंट एवरेस्ट की, 8848.86 मीटर की आप बात करेंगे यहां पर। और यहां पर चढ़ने वाले नेत्रहीन व्यक्ति कौन बने हैं दुनिया के तीसरे और एशिया के पहले? ये चीन से आते हैं, चाइना के हैं, बिल्कुल आप इन्हें याद करेंगे। तो चाइना का वो पर्सनैलिटी कौन है यहां पर, तो नाम आपको याद करना है जैंग होंग। तो जैंग होंग का नाम आप बिल्कुल याद रखें। चलिए आगे देखिएगा ध्यान से।
किस एयरपोर्ट को एशिया पैसिफिक रीजन के अंतर्गत ग्रीन एयरपोर्ट की कैटेगरी में शामिल किया गया? तो भारत के दो एयरपोर्ट्स यहां पर, एक दिल्ली और एक दूसरा हैदराबाद का। दिल्ली और हैदराबाद के जो हमारे एयरपोर्ट हैं एक्चुअल में, यहाँ पर इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है दिल्ली में और राजीव गांधी एयरपोर्ट है हमारा हैदराबाद में। बेसिक तौर पर याद करना है, इन दोनों को ग्रीन एयरपोर्ट चुना गया, अलग अलग कैटेगरी के अंदर दो कैटेगरीज में याद करना। चलिए आगे देखिएगा। नीति आयोग के एसडीजी इंडिया सूची 2021 में किस राज्य को शीर्ष स्थान मिला है? यानी कि एसडीजी का मतलब होता है सतत विकास लक्ष्य। दोबारा स्टार्टिंग से करवाए थे आपको, लेकिन अब आपको याद करना तो सारा नया आपके सामने आ चुका। तीसरे संस्करण में किस राज्य को शीर्ष मिला है स्थान में? तो आप कहेंगे केरला शीर्ष पर और बिहार सबसे पीछे रहा। और ये मैं आपको बता दूं, ये टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर चार है मेरी तरफ से, इसे आप बिल्कुल ना छोड़ें एग्जाम के लिए। आगे देखिए, नौसेना के हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण पोर्ट को यहां सेवा मुक्त यानी डी कमीशन कर दिया गया। जब भी किसी को आप जानते हैं तो डी कमीशन कर देने का मतलब उसको वहां से उसकी सेवाओं को समाप्त कर देने से होगा। तो बेसिक तौर पर आपको ये याद करना है और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना है मुझे कि क्या लगता है आपको राइट आंसर क्या होगा इस चीज का। तो संध्यक होगा ब्रह्मपुत्र निरूपक या सर्वेक्षण के नाम से। तो बिल्कुल आपके पास जो राइट आंसर होने वाला है इस बार का, मैं आपको बता दूं ये क्या होगा, संध्यक। तो ये सांध्यक के नाम से हमारे पास एक, जिसे फिलहाल डी कमीशन कर दिया गया। तो आप सभी के राइट आंसर आ रहे हैं इसका मतलब, तो अच्छी बात बिल्कुल है आपके पास। चलिए अगला क्वेश्चन देख के बताइए मुझे, क्योंकि अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ही आप आगे बढ़ेंगे और प्रैक्टिस ही आपको परफेक्ट बनाएगी। तो यहां पर आपको बताना है मुझे, भारतीय वायुसेना के, आप जानते हैं जो भारतीय वायुसेना एक्चुअल में, इसके प्रमुख का नाम क्या है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया, यानी डी ऑप्शन जो है इसके प्रमुख हैं। लेकिन सवाल में पूछा है उप प्रमुख यानी डिप्टी के बारे में, और पीडीएफ बिल्कुल आपको मिल जाएगा, अभी तक की सारी पीडीएफ आपको मिल चुकी है। careerwillapp डाउनलोड करेंगे आप यहां पर, तो विवेक राम चौधरी इनका नाम याद रखेंगे। तो इसलिए रवनीत सिंह और विवेक राम चौधरी दोनों इंपॉर्टेंट है यहां पर, और दोनों डिप्टी बनाए गए हैं यहां। अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज 2021, दुनिया में अगर लिटरेचर की बात करें, नोबेल के बाद अगर लिटरेचर में कोई सबसे बड़ा अवार्ड है तो वो बुकर प्राइज है, जो इस बार फ्रांस के एक राइटर को मिला है बेसिक तौर पर। और आप आंसर करेंगे कि वो कौन हो सकता है बिल्कुल, तो क्या पर क्लास जरूर होंगी, सारी क्लासेस होंगी आपकी, तो बिल्कुल आपको याद रखना डेविड डियोप। तो यहां राइट आंसर आप बी लगा कर आएंगे अगर ये क्वेश्चन रियल एग्जाम में आ जाए आपका। और मेरी तरफ से ये होगा क्वेश्चन नंबर पांच, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर डेविड डियोप का नाम। चलिए याद रखिएगा, सरकार ने किसकी अध्यक्षता में न्यूनतम मजदूरी तय करने के लिए एक समिति का गठन किया है? न्यूनतम मजदूरी तय करने के लिए एक समिति बनाई है सरकार ने, और आपको बस इतना सोच के बताना है कि वो समिति का अध्यक्ष कौन हो सकता है यहां पर। तो राइट आंसर क्या है आपके अकॉर्डिंग? तो इस समिति के जो मिनिमम वेजेस आपको मिलनी चाहिए, तो आपको राइट आंसर याद रखना है अजीत मिश्रा का नाम। तो अजीत मिश्रा यहां पर इंपॉर्टेंट नाम मिनिमम वेजेस के लिए। किस बैंक ने 2031-32 तक कार्बन न्यूट्रल होने की बात कही है? यानी कि आप जानते हैं हर एक बैंक अपनी एनर्जी की एफिशिएंसी को बेहतर करने के लिए काम कर रहा है। यहां पर आप सोचेंगे और बताएं मुझे, तो किस बैंक ने 2031-32 तक, जैसे कि रिलायंस ने 2035 तक कहा है, तो आपका राइट आंसर है एचडीएफसी बैंक, जिसके सीईओ का नाम शशिधर जगदीशन है। और ये क्वेश्चन आपका Railway पूछ चुका है एग्जाम के अंदर एचडीएफसी बैंक के बारे में। चलिए आगे याद रखिए, कोरोना मुक्त गांव प्रतियोगिता किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? यानी कोरोना फ्री विलेज कंपटीशन, और जो भी गांव कोरोना फ्री होंगे उनको सरकार की तरफ से कैश इंसेंटिव दिया जाएगा। तो बताइए कौन से राज्य सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं का नाम? तो ये कोरोना मुक्त गांव कहां पर होगा? महाराष्ट्र राज्य के अंदर। कहां पर होगा? महाराष्ट्र राज्य के अंदर। बिल्कुल याद आ चुका होगा आपको, एमपी और महाराष्ट्र में कंफ्यूज मत होना, महाराष्ट्र राइट आंसर है। चलिए आगे देखिएगा, निम्नलिखित में किसे बेलग्रेड ओपन 2021 का खिताब जीता है? आप जानते हैं बेलग्रेड जो कि राजधानी है सर्बिया देश की, आपको पता है सर्बिया देश की राजधानी है बेलग्रेड, और यहां पर जो ओपन हुआ है बेसिकली आपको बताना है कि ये किसने जीता होगा। आप जानते हैं ये सारे प्लेयर के नाम टेबल, आ, ये टेनिस से रिलेट करते हैं। नोवाक जोकोविच का नाम इसमें आता है। तो राइट आंसर आपके अकॉर्डिंग क्या होने वाला है यहाँ पर? तो बिल्कुल आपको याद रखना है, तो बेलग्रेड ओपन हो, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो, फ्रेंच ओपन हो, हमारा विंबलडन होने वाला, यूएस ओपन हो, लगभग दुनिया के ज्यादातर इवेंट में कौन जीतता है यहाँ पर? नोवाक जोकोविच का नाम बहुत बड़ा आता है। तो बेलग्रेड सर्बिया की राजधानी। अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स, अगर आपको याद हो कि ये सारी फार्मूला वन रेस होती हैं बेसिकली। अजरबैजान जो कि दुनिया का एक देश का नाम है ये, और इसकी राजधानी का नाम अजरबैजान जो है, इसकी राजधानी बिल्कुल आप याद कर सकते हैं बाकू कहलाती है। तो यहाँ ग्रैंड प्रिक्स जो फार्मूला वन रेस हुई थी एक्चुअल में, वो इस बार जीती थी सर्जियो पेरेज ने। याद रखेंगे मैक्सिको के सर्जियो पेरेज, क्योंकि इस बार टोटल आठ फार्मूला वन रेस हो चुकी है, जिसमें चार मैक्स वेस्टेपन ने जीती, तीन लुइस हैमिल्टन ने, इन दोनों ने जीती है सात और एक जीती है सर्जियो पेरेज मैक्सिको के अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स।
संजीव कोहली को भारत में किस देश का राजदूत बनाया गया? संजीव कोहली भारत के अगले राजदूत किस देश के अंदर होंगे? आपको यहां राइट आंसर करना होगा। तो अभी मैं जिस देश का नाम ले रहा था आपके साथ, बेलग्रेड राजधानी है सर्बिया की, और सर्बिया देश के अगले राजदूत कौन होंगे? तो इनका राइट आंसर आपको याद करना है, तो वो है संजीव कोहली, सर्बिया देश के अंदर। रायमोना राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया? ये एक इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पास कि मैं इसे आप यहां पर टॉप टेन क्वेश्चन की लिस्ट में बिल्कुल ऐड कर रहा हूं, और ये क्वेश्चन आने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है एग्जाम के अंदर। तो रायमोना नेशनल पार्क आप जानते हैं असम का छठा राष्ट्रीय पार्क, और इसके बाद देहिंग पटकई सातवां राष्ट्रीय पार्क भी घोषित हो चुका है, बिल्कुल याद रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट नेशनल हाईवे बिल्कुल निकल गया भाई आपके पॉइंट स्पेशली तौर पर। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में किसे विश्व बैंक के शिक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया? विश्व बैंक शिक्षा सलाहकार, सोचिएगा भारत के लिए एक व्यक्ति ऐसा जो वर्ल्ड बैंक में शिक्षा के लिए एडवाइस करेगा, और ये कौन है? महाराष्ट्र के रहने वाले रंजीत दिसाले। मेरी बात को समझिएगा, रंजीत सिंह दिसाले का नाम बेहद इंपॉर्टेंट है, यहां पर एग्जाम में बार बार आपसे पूछा जाएगा। बात समझ में आ रही है यहां तक? रंजीत सिंह दिसाले का नाम। हाल ही में 1232 kilometre the long journey home, ये किताब का नाम है एक्चुअल में, और आपको ये बताना है कि ये किताब किसके द्वारा लिखी गई। 1232 किलोमीटर लॉन्ग जर्नी होम के बारे में सोनू सूद, अक्षय कुमार, समीर सोनी। तो आपको याद रखना यहाँ एक अलग नाम नजर आ रहा है, that is called Vinod Kapri. तो इससे आपको याद हो जाएगा। समीर सोनी की किताब का नाम है माई एक्सपेरिमेंट विद साइलेंस, और सोनू सूद की किताब का नाम है I am no mercy. तो ये किताबें अलग अलग आपको याद करनी है। विनोद कापरी का नाम राइट होगा। आरबीएल बैंक के प्रबंध निदेशक के रूप में किसे चुना गया है? तो आरबीएल बैंक का प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी यानी कि हेड चुना गया है किसे? तो राइट आंसर आपको सोच के बताना है। दिनेश कुमार हमारे किसके हैं? आप जानते हैं एसबीआई के। संदीप बख्शी किसके हैं? तो ये आईसीआईसीआई बैंक के हैं। तो राइट आंसर है रत्नाकर बैंक, जो कि महाराष्ट्र के अंदर मुख्यालय है इसका, विश्ववीर आहूजा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। निम्नलिखित में किसे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड यानी कि पीएनजीआरबी, जो प्राकृतिक गैस को रेगुलेट करती है यहां पर नेचुरल गैस को, उसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो राइट आंसर आपको याद रखना है पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के केस में।
तो चलिए बिल्कुल आप याद रखेंगे, तो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का नियामक बोर्ड जो है, रेगुलेटरी बोर्ड, इसके कौन बनाए गए? संजीव नंदन सहाय। कौन बनाए गए भाई? संजीव नंदन सहाय बनाए गए। आपको याद करना है भाई। तो 44 राइट है बिल्कुल भाई अनवर, आ, जो आपका लॉन्गेस्ट है यहाँ पर, जो सबसे बड़ा हाईवे, बिल्कुल। किस देश में लायन होटल होम नाम का एक कृत्रिम आइलैंड बनाया जा रहा है? और ये क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंग टॉप 10 टॉप 15 अगर आप चुने आउट ऑफ 100, अगर 30 दिन के 30 क्वेश्चन निकालें पूरे महीने के, तो उसमें ये चुना जाएगा आपका लाइन एट ए होम। ये कहाँ का हो सकता है आपको बताना है। ये बनाया जा रहा है, एक आइलैंड डेवलप किया जा रहा है डेनमार्क देश के अंदर, क्योंकि आजकल आर्टिफिशियल आइलैंड बनाने का दौर चल रहा है। चलिए याद रखिएगा। तो ये रिवीजन क्लास है आपकी, पूरे महीने आपने डिटेल में पढ़ा है मेरे साथ एवरी डे सुबह सात बजे। हाल ही में कौन सा देश हॉकी फाइव विश्व कप, एक्चुअली ये हॉकी फाइव विश्व कप कुछ अलग प्रकार से खेला जाने वाला हॉकी का गेम है और इसकी मेजबानी 2024 में दुनिया का कौन सा देश करेगा? आपको उसका राइट आंसर याद रखना है। हॉकी फाइव विश्व कप के नाम से 2024 में ये ओमान में होगा। ओमान जिसकी की राजधानी मस्कट है। क्या राजधानी है? मस्कट राजधानी है जिसकी, ओमान के अंदर होना है। चलिए आगे देखिएगा, निम्नलिखित में कौन सा शहर देश का पहला ई व्हीकल शहर यानी इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों का पूरी तरीके से शहर बन गया? और ये मेरे अकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट होगा। टॉप 100 क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम इस मंथ के, तो ई व्हीकल के बारे में बात करें तो केवड़िया एक डिस्ट्रिक्ट आता है गुजरात के अंदर, तो केवड़िया डिस्ट्रिक्ट गुजरात का है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपको याद करना है, ठीक है। आगे देखिएगा, विश्व बैंक के अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था जो है, भारत की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहेगी? वर्ल्ड बैंक के अनुसार आपको बताना है। अलग अलग एजेंसियां बताती हैं, लेकिन वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ और यूएनओ इतना इंपॉर्टेंट कोई भी नहीं होता। तो वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग आपको याद करना है, भारतीय अर्थव्यवस्था की विकास दर ज्यादातर जो बताई जा रही है वो आठ और नौ परसेंट के आसपास। तो राइट आंसर आपने क्या चुना यहां पर? 8.3 परसेंट। ये पूरे मंथ का रिवीजन है आपके सामने। आरबीआई ने किन बैंकों पर 6 करोड़ का जुर्माना लगाया है? तो आरबीआई ने जुर्माना लगाया है दो बैंकों पर, यानी और कुल मिलाकर 6 करोड़ का जुर्माना। ऑब्वियस है कि ये नाम आ रहे हैं आपके सामने, बैंक ऑफ इंडिया पर, ये एक सरकारी बैंक है, और पंजाब नेशनल बैंक ये भी एक सरकारी है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया भी सरकारी है, लेकिन यहाँ जुर्माना लगाए किस किस पर? बैंक ऑफ इंडिया पर और पंजाब नेशनल बैंक पर। 6 करोड़ का जुर्माना आरबीआई ने लगाया है रूल्स वायलेशन करने पर।
हाल ही में किसे चुनाव आयुक्त चुना गया है? और ये क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इस पूरे महीने में हर दिन की एक न्यूज चुनेंगे तो वो एक न्यूज एक दिन की होगी। चुनाव आयुक्त का चुना जाना एग्जाम में, तो आपको पता है सुशील चंद्रा, यहां पर एक नाम हमारे पास है, राजीव कुमार, अनूप चंद्र पांडे और सुनील अरोड़ा। तो सुनील अरोड़ा पहले हमारे थे चीफ इलेक्शन, अब सुशील चंद्रा बने, राजीव कुमार एक चुनाव आयुक्त और दूसरे बने हैं अनूप चंद्र पांडे। अनूप चंद्र पांडे को बनाया है। ये पूछा चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं सुशील चंद्रा। दोनों में अंतर को याद रखिएगा एग्जाम के लिए। चलिए आगे याद रखिए, भारत रत्न और पद्म पुरस्कार की तर्ज पर किस राज्य सरकार ने एक नए पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है? जैसे कि हमारे भारत के भारत रत्न और पद्म पुरस्कार हैं, ऐसे ही कौन से राज्य सरकार देगी यहाँ? तो आप कहेंगे आसाम की राज्य सरकार। तो असम रत्न और असम पद्म विभूषण या पद्म के नाम से अवार्ड दिए जाएंगे। चलिए, अनेमिया मुक्त भारत इंडेक्स में, यानी एनीमिया जो कि एक बीमारी है आपके लिए, एक डिसीज है अपने आप में, तो एनीमिया मुक्त भारत ये एक रिपोर्ट लाई गई और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आपको बताना है कि किस राज्य को यहाँ पहला स्थान दिया गया एनीमिया बीमारी को खत्म करने के लिए। पिछली बार आपको याद रखना है कि हमारे पास जो था वो हरियाणा नंबर वन था, लेकिन अब की बार जो एनीमिया मुक्त भारत की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ एमपी यानी मध्य प्रदेश, एमपी को यहाँ पर सबसे आगे यानी कि पहला स्थान दिया गया। चलिए याद रखिए भाई। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने बिटकॉइन को वैध मुद्रा अपनाने वाला दुनिया का पहला देश बना? और ये क्वेश्चन मैं आप मेरे अकॉर्डिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि देखिए इंपॉर्टेंट टर्म का इस्तेमाल अगर मैं करूं पूरी क्लास में तो 15 से 20 जगह करूंगा, लेकिन ये ऐसे क्वेश्चन जो पक्के हैं एग्जाम में आना। तो बिटकॉइन को वैध मुद्रा के रूप में जो अपनाया गया एल सल्वाडोर, ये सेंट्रल अमेरिका में आने वाला एक छोटा सा देश एल सल्वाडोर कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, देखो अलग अलग प्रकार की रैंकिंग आती है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन सा आईआईटी या आईआईएससी यहां पर हमारा नंबर वन पोजीशन पे रहा होगा? तो बिल्कुल आपको सोचकर राइट आंसर करना है। तो इससे पहले वाली रैंकिंग में आईआईएम अहमदाबाद, लेकिन यहां पर आएगा आपका आईआईटी बॉम्बे। तो आईआईटी बॉम्बे यहां नंबर वन रहा है इस पूरी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, आईआईटी बॉम्बे।
किन देशों के बीच समुद्री संबंधों को मजबूत करने के लिए हाल ही में एक कॉर्पोरेट नाम का अभ्यास का आयोजन किया गया? भारत और कौन सा देश होगा जिसके बीच में रिसेंट अगर हम बात करें तो इस तरह का आयोजन किया गया कॉर्पोरेट, तो भारतीय नौसेना और यहां पर याद रखें थाईलैंड की नौसेना, तो भारत और थाईलैंड की जो नेवी है एक्चुअल में उनके द्वारा इस तरह का आयोजन किया गया। वर्ल्ड मोस्ट लाइवेबल सिटी यानी कि दुनिया में सबसे ज्यादा रहने योग्य शहर, ये कौन सा घोषित किया गया है? और कोरोना महामारी के बाद आप जानते हैं कोविड में सबसे अच्छी परफॉर्मेंस करने वाला दुनिया का देश बना है न्यूजीलैंड, और न्यूजीलैंड का ही एक शहर आता है ऑकलैंड, जिसे कहा गया कि दुनिया में रहने में ये सबसे आगे है ऑकलैंड के नाम से। किस पूर्व क्रिकेटर द्वारा युवा खिलाड़ियों के लिए क्रिकक्रू नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया गया, जिसमें सभी तरह के क्रिकेटर्स नेशनल और इंटरनेशनली टीच करेंगे या गाइडेंस देंगे यहाँ पर, तो युवा खिलाड़ियों के लिए क्रिकक्रू नाम का पोर्टल ये लॉन्च किया गया किसके द्वारा? वीरेंद्र सहवाग, मुल्तान का सुल्तान, जिनका टाइटल यहां पर आपको याद करना है। आईसीआईसीआई बैंक का अंशकालिक अध्यक्ष किसे चुना गया है? बिल्कुल ये रिवीजन की सीरीज आपके लिए परफेक्ट है। और मैं आपको बता दूं कि आपके इस यूट्यूब चैनल पर ये पूरी एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी अप्रैल 2020 मंथ से लेकर जून 2021 मंथ, यानी 15 महीने के Top 100 क्वेश्चन की। इससे आपको बेहद आसान हो जाएगा एग्जाम के लिए क्रैक करना। ये 15 क्वेश्चन क्वेश्चन कर लिए तो आपका बेड़ा पार है फिर तो। तो ये बने हैं गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। संदीप बख्शी यहाँ के एमपी हैं, याद रखना, एमडी और सीईओ हैं, लेकिन गिरीश चंद्र चतुर्वेदी बने हैं अंशकालिक अध्यक्ष। एलआईसी का चेयरमैन दोबारा से जिनको बनाया गया है, एलआईसी के चेयरमैन कौन है यहाँ पर, जिनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया? तो बिल्कुल एक बार यहां से तो यहां शेयर कर दीजिएगा भाई अच्छे से, और बिल्कुल याद रखिए कौन है एलआईसी के, एम आर कुमार नाम से। एलआईसी का मुख्यालय कहाँ है? तो मेरी बात याद रखना मुंबई के अंदर, एलआईसी लाइफ इंश्योरेंस। यानी हाल ही में किस देश की उपन्यासकार को यहां पर पेन पिंटर प्राइज, ये एक ऑथर को दिया जाने वाला अवार्ड है, जैसे कि आपने क्या पढ़ा है यहां पर बुकर प्राइज के नाम से, तो ये एक उपन्यासकार का नाम है, देखिएगा सित्सी नाम, जो भी आप इन्हें पढ़ेंगे तो पेन पिंटर प्राइज जो मिला है ये है जिम्बाब्वे की एक राइटर का नाम। कौन से देश की राइटर हैं? जिम्बाब्वे देश की राइटर सिस्सी और डेंग्रेम्बा, जो भी इन्हें आप पढ़ेंगे फिलहाल पेन पिंटर प्राइज के नाम से। अगला क्वेश्चन, भारत किस वर्ष तक 20 गीगावाट पवन ऊर्जा का क्षमता स्थापित कर लेगा? 20 गीगावाट की विंड एनर्जी भारत यहाँ स्थापित कर लेगा, आपको यह बताना होगा। तो बिल्कुल आप मुझे सोचें और राइट आंसर करने की कोशिश करें। तो कौन सा वर्ष होगा वो जब भारत इसको अचीव कर लेगा? तो भारत का टारगेट है कि हम 20 गीगावाट पवन ऊर्जा को बना ले कम से कम 2025 तक। तो ये हमारी एनर्जी या इलेक्ट्रिसिटी और सोलर एनर्जी का एक बेटर ऑल्टरनेट हमारे पास तैयार होगा 2025। तो ये 50 क्वेश्चन हमारे हुए और अगले 50 क्वेश्चन को भी अगर आप कर गए तो बिल्कुल आसानी से आप सब कुछ कर लेंगे। एशिया प्रशांत उत्पादकता चैंपियनशिप पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन हैं? उत्पादकता चैंपियन पुरस्कार जो दिया गया है, यानी प्रोडक्शन या प्रोडक्टिविटी, अगर आप कहेंगे यहाँ चैंपियन अवार्ड के नाम से आचार्य बालाकृष्णन, तो आप जानते हैं किसके होंगे, लेकिन उदय कोटक, संग्राम चौधरी, आर एस सोडी, क्या लगता है आपको राइट आंसर? तो यहां पर राइट आंसर होगा आर एस सोडी। इन्हें मिला है उत्पादकता चैंपियन पुरस्कार एग्जाम के लिए। चलिए, अमूल कंपनी से बिल्कुल याद है आपको। उखना कुर कुलेरसुख, ये किस देश के राष्ट्रपति चुने गए? उखना कुलेरसुख, तो एक्चुअल में ये राष्ट्रपति चुने गए हमारे एक पड़ोसी देश आप कह सकते हैं, हमारे साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता लेकिन बहुत दूर नहीं, चाइना के साथ और रशिया के साथ एक लैंड लॉक्ड कंट्री है जो चारों तरफ से स्थल सीमा से बनी हुई है और इसे मंगोलिया का नाम दिया जाता है। तो मंगोलिया देश के राष्ट्रपति उखना बने हैं। भारत में घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बैंकों की सूची में कौन सा बैंक शीर्ष स्थान पर रहा? तो बिल्कुल आपको याद रखना है यहां पर घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों कैटेगरी की अगर मैं बात करूं यहां, तो कौन सा बैंक आपका यहां नंबर वन रहा होगा? बिल्कुल आप इसे कमेंट करके बताएं। आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, डीबीएस बैंक या बार्कलेस बैंक, क्या लगता है आपको राइट आंसर? तो बिल्कुल याद रखेंगे डीबीएस बैंक आपका होगा, जिसका मतलब है डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर। ये कहां का है? सिंगापुर का, आपको याद करना। चलिए आगे देखिएगा, हाल ही में किस पत्रकार को पुलित्जर प्राइज 2021 से सम्मानित किया गया? और ये मेरे अकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, तो यहां पर नाम आपको याद करके बताना है। पुलित्जर प्राइज 2021 तो इस तरह के अवार्ड एक्चुअली पिछले साल भी भारत के कई लोगों को मिले थे और तीन भारतीय पर्सनैलिटी को वो अवार्ड मिला हुआ था, लेकिन इस बार किसे मिला है वो आपको याद करना है। और ऐसे क्वेश्चन के अंदर आपके दो नाम हैं, मेघा राजगोपालन और नील बेदी। तो इन दोनों को मिला है यहाँ पर पुलित्जर प्राइज 2021। सारे अवार्ड आपको याद कर रहे हैं। और इंपॉर्टेंट मैंने आपसे क्या कहा था, जून 2021 तक का सारा कर लीजिए, पहले छह महीने परफेक्ट कर लीजिए, फिर आगे बढ़िए। यूएनसीटीएडी के महासचिव के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है? यूएनसीटीएडी का महासचिव किसे नियुक्त किया गया यहाँ पर? सेक्रेटरी जनरल, तो इनका नाम आपको याद रखना होगा, तो रेबेका ग्रेन्स्पेन। तो इनका नाम क्या है? रेबेका ग्रेन्स्पेन। तो ये इनका नाम आपको याद करना है, ठीक है भाई, इंपॉर्टेंट नाम याद रहेगा। एंटोनियो गुटेरेस तो यूएनओ के हैं, यहाँ यूएनसीटीएडी का पूछा है, ये यूएनओ से अलग एक संस्था आपको याद करनी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत विदेशी मुद्रा भंडार धारक सूची में कौन से पायदान पर आता है? यानी पूरी दुनिया में हर देश के पास जो विदेशी भंडार की सूची है, विदेशी भंडार आपके पास है, राजदीप राजपाल बिल्कुल अपडेट हो जाएगा, आप आराम से करने की कोशिश करिए। तो विदेशी मुद्रा भंडार में चीन नंबर वन और भारत का नंबर फोर्थ आता है, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ। चाइना, जापान और सिंगापुर के बाद चौथे पायदान पर हमारा प्यारा भारत मिलता है। फ्रेंच ओपन 2021 का एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? 2021 के अंदर आपको याद रखना है जो फ्रेंच ओपन कराया गया यहाँ पर, जो नोवाक जोकोविच ने पुरुष वर्ग में, और महिला वर्ग की अगर हम बात करें तो इनका नाम आपको याद रखना होगा, सिंपल वर्ड्स में याद रखना, तो बारबोरा का नाम अगर आप याद रखें, चेक रिपब्लिक से आने वाली एक खिलाड़ी, तो बारबोरा को मिला है यहाँ पर फ्रेंच ओपन का टाइटल 2021 का, ठीक है। तो सारे ओपन आपको याद करने होंगे यहाँ। होम इन द वर्ल्ड, ये किताब लिखी गई और ये किताब किसके द्वारा लिखी गई, ये किसके द्वारा लिखी गई, एक संस्मरण यानी कि एक मेमोरियल है, और ये है home in the world. Important question याद रखिएगा, डॉक्टर अमर्त्य सेन, भारत के अर्थशास्त्री जिन्हें भारत रत्न और जिन्हें नोबेल दोनों मिल चुके हैं और कई देश अलग-अलग अवार्ड से सम्मानित कर चुके हैं, अमर्त्य सेन। नेफ्ताली बेनेट किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए? तो नेफ्ताली बेनेट का नाम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और मेरे अकॉर्डिंग आप जानते हैं ये क्वेश्चन टॉप के क्वेश्चन में शामिल किया जाएगा। मींस हमने पहले पूरे मंथ के पढ़े, उसमें Top 100 किए और Top 100 में भी अगर टॉप चुने तो ये इजराइल के नए पीएम होंगे, प्रेसिडेंट भी नए होंगे और पीएम भी नए होंगे।
किस भारतीय शतरंज ग्रैंड मास्टर ने गेलफैंड चैलेंज के नाम से शतरंज का खिताब जीता है? और ये गेलफैंड चैलेंज जीतने वाला भारतीय शतरंज का ग्रैंड मास्टर, बिल्कुल आपको याद करने, भारत में 68 खिलाड़ियों को ग्रैंड मास्टर की उपाधि मिली है और ये उपाधि शतरंज में दी जाती है। तो यहाँ पर आपको राइट आंसर याद रखना होगा। तो डी गुकेश नाम से जो हमारे प्लेयर हैं, जिन्हें गुकेश कहा जाता है बेसिकली, इनके द्वारा जीता गया ये अवार्ड है। मेरी बात समझ में आ रही है? चलिए आगे देखिएगा। हाल ही में किस आईआईटी ने जीवन वायु नामक उपकरण लॉन्च किया है? किस इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने जीवन वायु के नाम से लॉन्च किया है? बिल्कुल आप मुझे सोच के जवाब देंगे। तो जीवन वायु और दूसरा मैंने क्या पढ़ाया था, तो आपको याद रखना है एमबी टैग, ये दोनों के दोनों किसके हैं? तो आपको याद है आपको आईआईटी रोपड़ के हैं दोनों, जीवन वायु और एमबी टैग के नाम से आईआईटी रोपड़ के हैं। हाल ही में cellular operators association of India का अध्यक्ष किसे चुना गया है? सेल्यूलर यानी कि जो मोबाइल फोन आपके हैं बेसिकली, इनके ऑपरेटर की एक एसोसिएशन बनाई गई और एसोसिएशन का अध्यक्ष किसे चुना गया? अगर आप नाम को देखेंगे तो बिल्कुल आपको याद रखना होगा, इस एसोसिएशन के अध्यक्ष बनाए गए कौन? अजय पुरी। क्या नाम है इनका? अजय पुरी नाम है इनका। तो ये मैंने आपको कराया है क्लास में, होपफुली बिल्कुल आपको याद आ रहा होगा। सीओएआई के अध्यक्ष, सेल्यूलर ऑपरेटर्स के अध्यक्ष बने हैं अजय पुरी। बात क्लियर हो रही है यहां तक? सभी आपको याद रखेंगे। चलिए, ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स, ये एक्चुअली एक रिपोर्ट लाई जाती है घरों से संबंधित जो कीमत है लगातार, उसके अंदर global price house price index की बात करें तो भारत को यहां कौन सा स्थान मिला? तो तुर्की को यहां पहला स्थान दिया गया, लेकिन ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स में भारत का स्थान आता है 55, पचपनवा स्थान भारत को मिला। इस तरीके से आपका रिवीजन हो रहा है एक बार में, और एक बार रिवीजन होने के बाद आप अगले कई महीने तक नहीं भूलेंगे फिर, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके पास लगातार। आगे देखिएगा ध्यान से, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के 2022-2023 के दो साल के लिए कार्यकाल में अस्थायी सदस्य किन्हें चुना? क्योंकि एक साल में पांच देशों को अस्थायी सदस्य बनाया जाता है। इस बार के पांच देश अल्बानिया, घाना, ब्राजील, यूएई और गैबॉन, ये पांच देश इस बार चुने गए अगले दो साल के लिए। तो ये ऑल ऑफ द अबव आपका राइट आंसर होगा, डी ऑप्शन यानी ऑल ऑफ द, ठीक है।
डगमारा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो कि बिहार का सोरो कहलाने वाली नदी पे बना है, तो बिहार का शोक, बिहार का सोरो किस नदी को कहा जाता है? डगमारा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बिहार में ये कोसी रिवर पर बना है, बिल्कुल आपको याद करना है, कोसी रिवर पर ये बनाया गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हेनरी मैरी डोंड्रा किस देश की प्रधानमंत्री चुनी गई हैं? हेनरी डोंड्रा के नाम से आपको याद करना है, क्योंकि ऐसे अलग अलग नाम आपके पास आते हैं और इसमें जैसे आपने इजराइल के पढ़े, मंगोलिया के पढ़े, तो अफ्रीकन देशों के नाम आपकी स्क्रीन पर हैं और आप मुझे राइट आंसर सोच के बताएं तो किस देश की पॉसिबिलिटी आपको लगती है यहाँ पर। तो दुनिया की बहुत सारी रिपोर्ट में सबसे लास्ट में या सेकंड लास्ट में रहने वाला देश सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, तो अफ्रीकी देशों के अंदर आता है सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक के नाम से। तो बेसिक तौर पर यह कहलाएगा आपका हेनरी डोंड्रा, यहाँ की प्रेसिडेंट पीएम। अगला क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आपको बताना है माइक्रोसॉफ्ट का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो बिल गेट्स हुआ करते थे माइक्रोसॉफ्ट के, लेकिन सत्या नडेला जो इसके सीईओ थे, लेकिन अब इसके अध्यक्ष कहलाएंगे, इसके चेयरमैन कहलाएंगे। एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद करना है माइक्रोसॉफ्ट के। अमेरिकी व्यापार संघ जो है हमारा, अमेरिकी संघीय व्यापार आयोग का अध्यक्ष किसे चुना गया है? जैसे भारत में फिक्की, सीआईआई हैं, अमेरिकी ट्रेड कमीशन जो है एक्चुअल में, तो भारतीय मूल की एक यहाँ पर आती हैं, बहुत फेमस इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए लीना खान का नाम याद रखिएगा। मैंने कहा ना ऐसे क्वेश्चन पूछेगा एग्जामिनर आपसे, बस वो आपको याद करना है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने कॉन्टिकट कनेक्टिकट में संघीय न्यायाधीश के रूप में किसे नामित किया है? तो ये वहां पर एक जो 50 राज्य हैं एक्चुअल में, उनमें से एक राज्य का नाम है कनेक्टिकट, क्योंकि हम बहुत कम राज्यों को जानते हैं अमेरिका के जो फेमस इंपॉर्टेंट हैं। और यहाँ पर एक नाम आता है सरला विद्या नागला, तो यहाँ पर इसकी न्यायाधीश चुनी गई हैं ये इस राज्य के अंदर, इस प्रोविंस के अंदर अमेरिका के। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत वैश्विक हथियार के आयात में कौन से स्थान पर है, यानी कितना प्रतिशत योगदान है भारत का जो विश्व में हथियारों को खरीद रहा है देश इस समय, भारत यहाँ कौन से नंबर पर आता है? परवीन गुज्जर बिल्कुल याद रखिएगा। तो वैश्विक हथियार आयात करने के मामले में भारत यहाँ साढ़े नौ परसेंट का योगदान करता है। कितना? 9.5 परसेंट का योगदान भारत का रहता है लगभग इस सभी के अंदर। इंपॉर्टेंट नाम याद रखना।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, ग्लोबल पीस इंडेक्स यानी दुनिया में जो शांति की रिपोर्ट लाई जाती है जिसमें पहले नंबर पर आइसलैंड नाम का देश और आखिरी नंबर पर अफगानिस्तान देश है आपका। तो आपको ये बताना है शांति की सूचकांक में भारत इस बार कौन से नंबर पर रहा? 135, 135 पर रहा और बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। हाल ही में कौन से बैंक को नेशनल एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन NARCL, मेरे दोस्तों बिल्कुल याद रखना, इसे शॉर्ट में बैड बैंक कहा जाता है, एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। NARCL का प्रमुख प्रायोजक कौन होता है यहां पर? तो 12% हिस्सेदारी के साथ केनरा बैंक इसको स्पॉन्सर कर रहा है। केनरा बैंक इसका स्पॉन्सर करेगा, जिसे बैड बैंक भी कहा जाएगा। फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह जी का निधन हुआ, आप जानते हैं, तो फ्लाइंग सिख के नाम से फेमस मिल्खा सिंह जी की किताब कौन सी थी, जिन उनकी आत्मकथा थी जो एक्चुअल में उनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या था? The race of my life, the race of my life के नाम से किताब लिखी थी इन्होंने। आजादी का अमृत महोत्सव के दौरान झंडा सत्याग्रह, आपको याद रखना है, झंडा सत्याग्रह का कार्यक्रम कहां आयोजित किया गया है? आजादी के 75 साल का सेलिब्रेशन किया जा रहा है और ये झंडा सत्याग्रह आपको याद करना है नागपुर और यहां पर एक जगह आती है जबलपुर, एमपी के अंदर किया गया था जब, और इसी को दोहराया गया एक्चुअल में जबलपुर के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर, जबलपुर एमपी के अंदर। इब्राहिम रईसी किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए? बहुत फेमस इंपॉर्टेंट है, दुनिया भर से इंपॉर्टेंट नाम में चुना जाता है इब्राहिम रईसी के बारे में। और आपको याद रखना ये हमारे से बिल्कुल पाकिस्तान के साथ शेयर करता है अपना बॉर्डर, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है भारत के लिए। ईरान देश आपको याद करना है इब्राहिम रईसी के नाम से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से। Centre for science and environment के द्वारा ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में कौन सा शहर पहले नंबर पर रहा? कौन से शहर में रहना आसान है सबसे ज्यादा? ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स, तो कौन से शहर में रहना आसान है बेसिक तौर पर, यह बात पूछी गई। और आपको क्या लगता है कौन सा शहर यहाँ ईज ऑफ लिविंग की बात करता होगा? तो बेंगलोर सबसे बेहतर है रहने के लिए और आसान है यहाँ पर, लाइफ स्टाइल सिंपल और इजी है। द निटमैग कर्स नाम की किताब लिखी गई और आपको ये याद रखना ये किताब द नुटमैग कर्स के नाम से है बेसिकली। ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी और एक इंपॉर्टेंट नाम आता है जो आप बार बार सुनते होगे, बार बार आपको याद करना होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अमिताभ घोष जो एकमात्र इंग्लिश राइटर हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाले अमिताभ घोष का नाम इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है, किस देश का पहला खिलाड़ी, के पहला भारतोलक खिलाड़ी लॉरेल हबार्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम में, ये पहला ट्रांसजेंडर जो ना महिला की कैटेगरी में ना ही पुरुषों की कैटेगरी में, तो पहला ट्रांसजेंडर कैटेगरी में आने वाला ये कहाँ का खिलाड़ी है? तो याद रखें न्यूजीलैंड से आता है ये, तो इंपॉर्टेंट नाम याद रहेगा। यूएनसीटी द्वारा वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट में दुनिया भर में सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट प्राप्त करने वाले देशों में भारत कौन से नंबर पर आता है? आप जानते हैं कि यहाँ पर जो अमेरिका है वो टॉप पर रहता है हमेशा से, लेकिन भारत बहुत पीछे नहीं है और दुनिया में निवेश के मामले में भारत पांचवें स्थान पर पहुंच गया 64 बिलियन डॉलर के साथ। चौंसठ बिलियन डॉलर का निवेश बहुत होता है भारत के लिए, याद रखिएगा। आगे, किस यूरोप किसे यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में याद रखिएगा, यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड्स के नाम से। और यहाँ पर एक नाम आता है बेसिक तौर पर, उनको याद रखिएगा, एग्जाम के लिए फेमस रहेगा जो, क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आपसे लगातार पूछे जाएंगे बेसिकली। तो यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड दिया गया है सुमित्रा मित्रा को, तो सुमिता मित्रा का नाम आपको यहां पर याद करना है। जिमैक्स नाम से एक द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास कंडक्ट किया गया जिसका नाम है जिमैक्स। तो जे से जापान, आई से इंडिया, तो जिमैक्स का मतलब क्या होगा? जापान और इंडिया के बीच के जो अभ्यास है एक्चुअल में, जिसका आयोजन हिंद महासागर इंडियन ओशियन में किया गया बेसिकली, इसी को नाम जिमैक्स कहा है। रिलायंस इंडस्ट्री जो है अपनी, ये कब तक कार्बन न्यूट्रल होने की घोषणा करी है इसने, यानी हम कार्बन न्यूट्रल बनेंगे एचडीएफसी बैंक ने कहा है, और साथ में किसने कहा है? रिलायंस कंपनी ने 2035 तक। तो रिलायंस कंपनी ने 2035 तक कहा। चलिए याद रखिए, किस राज्य की माविया सुडान को भारतीय वायुसेना की फाइटर में शामिल करने वाली पहली यहां राज्य की महिला बनी है, होने वाली राज्य की पहली महिला माविया सुडान के नाम से, तो ये जम्मू और कश्मीर राज्य से आती हैं माविया सुडान। इंपॉर्टेंट नाम याद रहेगा। भारत को 2020 में कुल कितना विदेशी निवेश प्राप्त हुआ था? अभी अभी मैंने आपको बताया था, भारत को 64 बिलियन डॉलर के साथ पांचवी पोजीशन पर रहा है भारत दुनिया में इन्वेस्टमेंट के लिए। हाल ही में किस राज्य ने मिल्खा सिंह के नाम पर पैराग्लाइडिंग क्लब बनाने की बात की है? तो पैराग्लाइडिंग क्लब लॉन्च करा गया है कहां पर? पंचकुला में। और आप जानते हैं पंचकुला कहां पड़ता है? हरियाणा के अंदर। तो मिल्खा सिंह जी के नाम पर हरियाणा पंचकुला में पैराग्लाइडिंग क्लब होगा।
कौन सा राज्य एकमात्र राज्य है जहां मगरमच्छ की तीनों प्रजातियां मौजूद हैं? तो मगरमच्छ की तीनों प्रजातियों वाला एकमात्र भारतीय राज्य है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा आपके पास, ऐसा राज्य हमारे पास है उड़ीसा। तो उड़ीसा राज्य के अंदर ये जो हमारा क्रोकोडाइल है, इसकी तीनों स्पीसीज अवेलेबल है, मौजूद है यहाँ दुनिया में। भारत में उदारीकरण की नीति को किस वर्ष अपनाया गया, जिसे 2021 में 30 साल पूरे हो गए? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में उदारीकरण आया था, जिसे आप न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी कहते हैं, और इसके 30 साल पूरे हो गए 2021 के अंदर। निकोल पाशियान किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए? तो निकोल पाशियान किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए? तो अभी अजरबैजान की लड़ाई किससे चल रही थी? आर्मेनिया से, और आर्मेनिया की राजधानी है येरेवन। येरेवन राजधानी है आर्मेनिया की, वहां के नए पीएम बने। रामगढ़ विषधारी सेंचुरी, जो कि एक बाघ टाइगर रिजर्व यानी एक बाघ अभ्यारण्य बना है, टाइगर रिजर्व बना है, जो कि इस राज्य का चौथा टाइगर रिजर्व है। तो बेसिक तौर पर याद रखिएगा रामगढ़ विषधारी सेंचुरी, ठीक है, राजस्थान के। हाल ही में एक किताब विमोचित की गई, it is a wonderful life. ये किताब किसके द्वारा लिखी गई? It is a wonderful life के नाम से। तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट नाम आता है भारत का, रस्किन बॉन्ड। इनका नाम आप याद रखेंगे, राइटर इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, रस्किन बॉन्ड की किताब है ये। समग्र विकास के क्षेत्र में किन शहरों को स्मार्ट सिटी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? कौन से दो शहर आपके स्मार्ट सिटी शहर की कैटेगरी में सबसे टॉप पर रहे हैं? बिल्कुल आप राइट आंसर कर सकते हैं मुझे। तो क्या लगता है आपको राइट आंसर क्या होगा? तो एक आता है हमारा मध्य प्रदेश का और एक आता है हमारा गुजरात का। तो राइट आंसर क्या हुआ आपके पास? गुजरात और मध्य प्रदेश की बात करें तो बेसिक तौर पर इंदौर और सूरत, इंदौर और सूरत चुने गए दो स्मार्ट सिटी समग्र विकास में। 2022 में सेवा में आने वाला भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक, भारत का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर स्वदेशी विमान वाहक क्या कहलाएगा? तो इसको किस नाम से जाना जाएगा आपको? तो बिल्कुल याद रखेंगे इसे विक्रांत कहा जाएगा। क्या कहेंगे इसे? विक्रांत कहा जाएगा, याद रखना। हाल ही में आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप भारत को हराकर किसने जीत ली है? आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप आप जानते हैं, बिल्कुल इसे शेयर, शेयर जरूर कर दें इस इवेंट को। तो आप जानते हैं कि न्यूजीलैंड इस समय ये टॉप कंट्री रही, कह रही है यहाँ पर, तो जिन्हें आप जानते हैं कीवीज कहा जाता है, ब्लैक कैप्स कहा जाता है एक्चुअल में, याद रखना।
कौन सा फुटबॉल खिलाड़ी शीर्ष स्कोर करने वाला अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी बन गया? सबसे ज्यादा स्कोर करने वाला 109 गोल करने वाला जो खिलाड़ी है वो पुर्तगाल का क्रिस्टियानो रोनाल्डो। पुर्तगाल के बहुत इंपॉर्टेंट नाम आपको याद करना है, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। कौन सा राज्य रेबीज मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य बना? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए। रेबीज जो कि जानवरों के काटने से मेनली एक बीमारी है और इसे खत्म करने वाला पहला राज्य गोवा बना है देश का, इंपॉर्टेंट याद रहेगा। छोटी और मझोली कंपनियां यानी कि छोटी और मीडियम साइज की कंपनी जो हैं, इनका टर्नओवर 50 करोड़ से बढ़ाकर, इनके कारोबार की सीमा को 50 करोड़ से बढ़ाकर 250 करोड़ कर दिया गया। कितना? 250 करोड़ कर दिया गया। तो अब ये 250 करोड़ तक कारोबार वाली कंपनियां छोटी कंपनियों में गिनी जाएंगी। गगनयान कार्यक्रम आपको याद रखना है, जो भारत का पहला मानव रहित मिशन होगा 2021 के लास्ट में, तो इसे क्या कहां से लॉन्च करेंगे? जीएसएलवी मार्क थ्री, इसका इंपॉर्टेंट नाम याद रखना, जीएसएलवी मार्क थ्री से इसे लॉन्च किया जाएगा। चलिए, स्टीरियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो स्टीरियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 जो लाई गई है आपके पास, इसका खिताब जीता है बेसिकली किसने, तो आपको याद रखना होगा। तो यहां पर एक ही नाम मैंने बताया इंपॉर्टेंट, या तो मैक्स वेस्टेपन या फिर लुइस हैमिल्टन। तो मैक्स वेस्टेपन ने जीता है स्टीरियन ग्रैंड प्रिक्स 2021। सीबीआई के विशेष निदेशक के रूप में, सीबीआई के विशेष निदेशक के रूप में किसे चुना गया है? क्योंकि पहले निदेशक बनाए गए थे सीबीआई के, और अभी बात हो रही है किसकी? विशेष निदेशक के बारे में। तो प्रवीण सिन्हा को चुना गया है, इनका नाम आप याद रखेंगे। तो प्रवीण सिन्हा यहां पर कौन होंगे? विशेष निदेशक। और भारत में पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित रबड़ का पौधा, आपको याद रखना है, ये रबड़ का पौधा जो संशोधित आनुवांशिक यानी ये मॉडिफाई जेनेटिकली किया गया है और ऐसा पौधा बनाया गया है आसाम राज्य के अंदर। तो आपको ये 100 क्वेश्चन याद करने हैं, क्योंकि 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पूरा सेट आपके पास लेकर आए हैं हम यहाँ पर। तो बस आपको एवरी मंथ की करंट करनी है। तो आप एक बात याद रखें कि आप बार-बार एक ही चीज को जितनी बार पढ़ेंगे ना उतना आपको याद होगा, कम से कम एग्जाम तक आप ये काम लगातार करते रहें। बस आपकी जिम्मेदारी एक ही है, एक चीज बेहतर करके पढ़ें। अगर आप मेरे साथ सुबह सात बजे करंट अफेयर पढ़ते हैं तो यूट्यूब के माध्यम से और careerwillapp के माध्यम से ऐप डाउनलोड करने के बहुत सारे बेनिफिट आपको मिलेंगे। वहां पर आपकी स्पीड का कंट्रोल होगा, वहां पर आपके पास इसके साथ साथ क्वालिटी के भी लिए भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे और साथ में आपके पास अदर इंफॉर्मेशन, अदर बैचेस की डिटेल आपको मिलती रहेगी, पीडीएफ टाइम पर आपको अवेलेबल होती रहेगी। तो careerwillapp के माध्यम से जुड़ेंगे जब, तो आपके बेनिफिट डबल हो जाएंगे यहाँ पर, तो वो ज़रूर करिएगा और क्लासेस लगातार करिए, बहुत ज़्यादा इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा ना करें कि पूरा दिन यूट्यूब को दे दिया तो पता चला कि आपकी मेहनत जो थी, नॉलेजेबल तो बहुत हो गए, सब कुछ जान लिया पर पेपर क्वालिफाई नहीं हुआ। पेपर क्वालिफाई करने के लिए आपके पास एबिलिटी का होना ज़रूरी है, इसके लिए लिमिटेड और सफिशिएंट चाहिए। आप इधर उधर की चीज़ों में कि दूसरा कितना जानता है और आप कितना जानते हैं, इस चक्कर में अगर आप रह गए ना तो आप पढ़ते ही रह जाएंगे, सेलेक्ट होने की कभी नंबर नहीं आएगा। तो हमें पढ़ने के लिए ज़िंदगी नहीं गुजारनी, सेलेक्ट होना है। प्रीवियस ईयर पेपर को देखिए, एग्जाम कंटेंट को देखिए, उससे तैयारी कीजिए अपनी, किसी स्टूडेंट से मत करिए। इधर उधर के एक्स्ट्रा क्वेश्चन करके आपको ऐसा फील नहीं होना चाहिए कि आप बहुत ज़्यादा जानने लगे, क्योंकि एग्जाम के लिए जानना नहीं बल्कि जो आता है उसको परफॉर्म करना ज़रूरी है। तो होपफुली आप मेरी बात समझेंगे, मेहनत करेंगे, लगातार पढ़ेंगे, लिमिटेड और सफिशिएंट रहेंगे। पूरे दिन देखने से बेहतर है अपना एक पर्टिकुलर टाइम पर चीज़ों को मैनेज करिए। तो चलिए इस बात को समझिए और याद रखिए। Thank you everyone, thank you so much. PDF आपको कैरियर विल पर अभी अपलोड हो जाएगी कुछ देर के अंदर, क्योंकि इसके अंदर आंसर लिखने का कुछ नहीं, बिल्कुल आपको सीधे सीधे क्वेश्चन के आंसर एबीसीडी फॉर्मेट में ही याद करने होंगे। चलिए थैंक यू एवरीवन, कल मिलेंगे सुबह सात बजे दो जुलाई की करंट अफेयर के साथ। Thank you everyone, thank you so much.